नमस्कार दोस्तों, स्प्रिंग बोर्ड के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका फिर से स्वागत है। आज स्टार्ट करेंगे हम राजस्थान के अंदर जो न्यू टॉपिक है Agriculture अर्थात कृषि वाला टॉपिक। जब Agriculture की बात आती है राजस्थान के अंदर तो राजस्थान का सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट जो फिजिकल डिवीजन है वो होता है राजस्थान का जो ईस्टर्न प्लेन एरिया या पूर्वी जो मैदानी भाग है, क्योंकि वहां मोस्ट फर्टाइल सॉइल अर्थात सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी जलोढ़ है वो अधिक पाई जाती है, जहां पे कृषि का उत्पादन अधिक होता है। राजस्थान में जो Agriculture का मेन हार्टलैंड अर्थात जो हृदय स्थल है वो पूर्वी मैदानी भाग को कहा जाता है। जैसे इंडिया में हम जो नदर्न ग्रेट प्लेन है अर्थात जो उत्तर विशाल मैदान है उसे कृषि का हृदय स्थल के रूप में जानते हैं। जैसे राजस्थान का हर एक जो टॉपिक है, जैसे फिजिकल डिवीजन वाला है, क्लाइमेट वाला पार्ट है, ड्रेनेज सिस्टम वाला पार्ट है, उसके फिक्स डिवीजन होते हैं, उसके फिक्स पार्ट होते हैं। तो उसी तरीके से अपने जो Agriculture है वो अलग-अलग क्लाइमेट में अलग-अलग प्रकार की Agriculture होने के कारण राजस्थान में एग्रो क्लाइमेट जोन बनाए गए हैं। जैसे राजस्थान के वेस्टर्न डायरेक्शन या पश्चिमी भाग में अलग प्रकार की Agriculture है, अरावली के वेस्टर्न डायरेक्शन में, और इसके ईस्टर्न साइड में अलग प्रकार की Agriculture होती है। तो इसमें Agriculture के कुछ जोन हैं जो अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड हैं। जैसे पश्चिमी राजस्थान की ओर जो बने हुए Agriculture जोन है, जिसमें फर्स्ट ए, फर्स्ट सी, ऊपर की ओर यहाँ पे बना हुआ है फर्स्ट बी, यहाँ पे second A and second B, Aravalli के ईस्ट की ओर इस साइड में है third A portion and third B. Rajasthan के जो सदर्न वाला पार्ट है इसमें fourth A and fourth B, और जो हाड़ौती है उसको सिंगल फिफ्थ। तो इसमें फर्स्ट वाले हैं उसके तीन पार्ट हैं, बाकी सेकंड के दो, थर्ड के दो पार्ट एंड फोर्थ के टू पार्ट्स एंड फिफ्थ का सिंगल पार्ट। तो राजस्थान में इनको एग्रो क्लाइमेट जोन कहा जाता है। ये सिलेबस 2013 जो आरएस वाला था उसमें ऐड किया गया था पार्ट, लेकिन फिलहाल ये सिलेबस में से एग्रो क्लाइमेट जोन को हटा लिया गया है। लेकिन फिर भी एग्जाम में पूछा जाए, फैक्चुअल में पूछा जा सकता है कि राजस्थान के अंदर कितने एग्रो क्लाइमेट जोन है, राजस्थान में कृषि जलवायु प्रदेश कितने हैं। तो क्लाइमेट वाले टॉपिक में अपन ने पढ़ा था, अर्थात जो जलवायु वाला जो टॉपिक है उसमें पढ़ा था कि राजस्थान में जो जलवायु है जनरल टाइप्स हैं वो फाइव होते हैं, बाकी जो इंडिविजुअल कोपेन, ट्रीवार्था और थॉर्नथवेट के अकॉर्डिंग वहां जलवायु राजस्थान में चार प्रकार की होती है। तो लेकिन अभी जो टॉपिक है क्लाइमेट नहीं, ये Agriculture टॉपिक है जिसमें एग्रो क्लाइमेट जोन बोला जाता है। तो राजस्थान में जो कृषि जलवायु प्रदेश हैं वो क्लाइमेट से बिल्कुल डबल होते हैं, तो इनको कहते हैं कृषि जलवायु प्रदेश।
तो राजस्थान में एग्रो क्लाइमेट जोन कृषि जलवायु प्रदेश है, उनकी काउंटिंग पूछी जाए तो राजस्थान में ये दस पाए जाते हैं। किस किस तरीके से हैं, जो कि मैंने जनरली आपको ये डायग्राम में बताए हैं। सामान्यतः इस प्रकार से इनका डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो कुछ बेसिक पॉइंट्स है जिनको हम स्टार्टिंग में कवर करके चलेंगे agriculture में, जैसे कि सामान्यतः कृषि राजस्थान के मैदानी भाग में अधिक होती है। Agriculture चाहे इंडिया का हो चाहे राजस्थान का, यह मेनली मानसून के ऊपर डिपेंड होता है। अर्थात मानसून बेटर है तो agriculture का प्रोडक्शन या जो उत्पादन है वो अधिक बढ़ता है, और अगर मानसून हमारा वीक है तो agriculture प्रोडक्शन भी हमारा कम होता है। अर्थात हमारी जो कृषि है उसे मानसून का जुआ कहा जाता है, अर्थात गैम्बलिंग ऑफ मानसून इसको जानते हैं, क्योंकि अगर मानसून फेल हो गया तो हमारी agriculture भी फेल हो गई फिर। तो कुछ बेसिक पॉइंट्स हैं जो हम इस चैप्टर में स्टार्टिंग में देखेंगे, जैसे कि agriculture is also known as gamble of monsoon, अर्थात कृषि को हमारे यहाँ मानसून का जुआ कहा जाता है। इसका मीनिंग हमारी जो agriculture है वो मोस्टली किसके ऊपर डिपेंड करती है, मेनली ये मानसून के ऊपर डिपेंड करती है। इस कारण इसे गैम्बल ऑफ मानसून अर्थात मानसून का जुआ भी कहते हैं। दूसरा है plains are called heart heartland of agriculture, अर्थात जो मैदानी भाग है वो agriculture के लिए हार्टलैंड अर्थात हृदय स्थल होते हैं। कृषि मुख्यतः मैदानी भागों के अंदर होती है, तो मैदानों को कृषि का हृदय स्थल कहा जाता है। और राजस्थान के अंदर कुल दस कृषि जलवायु प्रदेश स्थित हैं। Total ten agro climate zone situated in Rajasthan. Rajasthan में कुल कृषि प्रदेश जो है उनकी काउंटिंग अगर पूछी जाए तो उसमें आंसर आपको देना है टेन, अर्थात राजस्थान में कुल दस कृषि जलवायु प्रदेश स्थित है। इसके बाद में इस चैप्टर में सबसे फर्स्ट स्टार्ट करेंगे अपन इंपॉर्टेंस ऑफ agriculture, यानी चैप्टर के फर्स्ट पॉइंट के रूप में। तो अभी तो कुछ बेसिक पॉइंट्स देखे हैं कि कृषि मुख्यतः मानसून आधारित होती है। Agriculture का जो मेन एरिया है वो ईस्टर्न प्लेन या मैदानी भाग होते हैं, और एग्रो क्लाइमेट जोन है राजस्थान के अकॉर्डिंग दस माने जाते हैं। जबकि इंपॉर्टेंस ऑफ agriculture की जब बात होती है तो कृषि का सबसे जो अधिक महत्व है ये मुख्यतः रोजगार के रूप में या एम्प्लॉयमेंट के रूप में है। हालांकि जो शहरी क्षेत्र है वहां के लोग agriculture का इंपॉर्टेंस नहीं समझ सकते इतना जितना ग्रामीण क्षेत्र के लोग समझते हैं, क्योंकि शहरी क्षेत्रों में मुख्यतः जो रोजगार है या जो एम्प्लॉयमेंट है वो सर्विस सेक्टर या इंडस्ट्रीज के ऊपर डिपेंड करता है, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर मेनली उनका जो व्यवसाय है या उनका जो रोजगार है वो मुख्यतः agriculture पे डिपेंड होता है। तो कंट्रीब्यूशन इन एम्प्लॉयमेंट, रोजगार में agriculture का जो योगदान है इंडिया के अकॉर्डिंग अगर देखें तो भारत की कुल जनसंख्या में अर्थात हंड्रेड परसेंट में से अप्रोक्सीमेट 55% पॉपुलेशन, यहाँ पे जो डेटा है 54.6 परसेंट, यानी अप्रोक्सीमेट 55 परसेंट है जनसंख्या वो Agriculture पे डिपेंड है, जबकि राजस्थान के अंदर टोटल 100 परसेंट पॉपुलेशन में से अप्रोक्सीमेट 62 परसेंट जनसंख्या है वो Agriculture पे डिपेंड है। तो agriculture depend population approximate 55 percent in India and 62 percent population depend on agriculture in Rajasthan state. तो मुख्यतः कृषि का महत्व है रोजगार को लेकर है, फर्स्ट पॉइंट। तो जैसे इंपॉर्टेंस ऑफ Agriculture लिखना हो तो सबसे पहले इस डेटा को याद रखिएगा, भारत की कुल जनसंख्या में 55 परसेंट और राजस्थान की कुल जनसंख्या में 62 परसेंट पॉपुलेशन है वो कृषि पर आधारित है। इसके बाद में कृषि का महत्व होता है व्यापार के अंदर, तो दूसरा पॉइंट होता है ट्रेड या व्यापार में Agriculture का क्या इंपॉर्टेंस है, अर्थात कंट्रीब्यूशन इन इंटरनेशनल ट्रेड। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में सामान्यतः कृषि में हमारे यहाँ जो इंपोर्ट किया जाता है और जो एक्सपोर्ट किया जाता है, तो जनरली इंपोर्ट हम उस पार्ट को करते हैं जो हमारे यहाँ कम उत्पादित हो रहा है। हरित क्रांति के बाद में सामान्यतः हमारे फूड ग्रेन अर्थात जो खाद्यान्न फसलें हैं उनमें बढ़ोतरी हो रही है, जबकि जो ऑयल सीड क्रॉप है अर्थात जो तिलहन फसल है उनमें कमी हो रही है। इस कारण हमें तिलहन फसलों से खाद्य तेल जो प्राप्त होता है वो कम उत्पादित हो रहा है। इस कारण हमारे ज्यादा जो Agriculture में आयात होता है ये एडिबल ऑयल अर्थात खाद्य तेल है, इसका हम अधिक आयात करते हैं, जबकि हम निर्यात में मुख्यतः जो फूड ग्रेन अर्थात जो खाद्यान्न फसलें हैं उनका हम अधिक निर्यात करते हैं, क्योंकि हमारा जो किसान है उस किसान के जो खेत के अंदर Agriculture जब कल्टीवेशन किया जाता है अर्थात उत्पादन जब किया जाता है तो किसान अपने फार्म हाउस को या खेत को अधिकांशतः जिन फसलों से कवर करता है वो फसलें होती हैं फूड ग्रेन क्रॉप्स, अर्थात मुख्यतः खाद्यान्नों के द्वारा अपने जो फार्म अर्थात जो खेत हैं उनको अधिकांशतः वो कवर करते हैं। इस कारण हम कहते हैं कि जो निर्यात है या एक्सपोर्ट है वो हमारे यहाँ से मुख्यतः खाद्यान्न फसलों से होता है, जबकि हम जो आयात करते हैं, जो निर्यात करेंगे वो खाद्यान्न फसलों से, और जो मंगवाएंगे वो तिलहन अर्थात जो ऑयल सीड क्रॉप्स हैं वो कम उत्पादित होने के कारण हमारे खाद्य तेल की कमी होती है, तो एडिबल ऑयल है वो हमारे मुख्यतः आयात किया जाता है। कृषि का जो तीसरा प्रमुख महत्व है वो है कंट्रीब्यूशन इन जीडीपी। जीडीपी में जो योगदान है, तो हमारी गवर्नमेंट के जो इनकम है यानी सोर्स ऑफ इनकम है, 100 परसेंट जो इनकम है उसमें Agriculture से हमें कितना प्राप्त होता है। तो Agriculture में जो जीडीपी है उसमें दो तरीके से इसको काउंट किया जाता है। एक तो अपनी फिक्स रेट के अकॉर्डिंग, जो कि Agriculture में फिक्स ईयर के रूप में लिया जाता है 2011 एंड 12 को, 2011 और 12 के आधार पर सामान्यतः जो जीडीपी है, यानी जो 100 परसेंट हमें इनकम प्राप्त हो रही है गवर्नमेंट को, उसमें से 2090 और 20 का जो डेटा है उसमें Agriculture का जो महत्व है वो लगभग 27 परसेंट है, अर्थात 26.73 परसेंट। जबकि जो प्रोविजनल डेटा है अभी के, या अपन कह सकते हैं कि जो अस्थायी डेटा है, उन डेटा में 2020 और 21 वाले में Agriculture का जो इंपॉर्टेंस है ये अप्रोक्सीमेट 29.45 परसेंट अर्थात 30 परसेंट के आसपास। जबकि करंट रेट्स के अकॉर्डिंग जो 2019 और 20 है उसका लगभग 2019-20 वाली जो फिक्स रेट है उन्हीं के अप्रोक्सीमेट आसपास है 26.80 परसेंट। जबकि जो प्रचलित कीमतों के आधार पर जीडीपी का जो योगदान है ये जनरली एग्जाम में आजकल पूछे जाते हैं, तो 2020 और 21 अर्थात 2020 और 21 में जो करंट रेट प्रचलित कीमत या चालू कीमत में Agriculture का जो योगदान रहने वाला है वो एक अनुमान है लगभग 30 परसेंट के आसपास, 29.77 परसेंट। तो इनको याद रखिएगा, लगभग जो 2019 और 20 वाले डेटा हैं वो कहीं ना कहीं 27 परसेंट के आसपास हैं, और जो अभी 2020 और 21 के जो डेटा है वो अप्रोक्सीमेट कहीं ना कहीं 30 परसेंट के आसपास है, लेकिन फिक्स 30 नहीं है, 29 के डेटा में बोले जाएंगे दोनों, 29.45 और इधर 29.77, और इससे पहले वाले हैं वो 26 के डेटा में बोले जाएंगे 26.73 एंड 26.80। ये वाला पॉइंट है, ये इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के अकॉर्डिंग या ऑब्जेक्टिव टाइप की जो एग्जाम है उनके लिए। इसके बाद में Agriculture का जो इंपॉर्टेंस है वो इंडस्ट्रीज को लेकर, यानी पॉइंट नंबर फोर है, इंडस्ट्रीज में Agriculture का क्या इंपॉर्टेंस है। तो कहा जाता है कि लगभग हमारी जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं, अर्थात जो 100 परसेंट इंडस्ट्रीज हैं, उनमें 15 परसेंट इंडस्ट्रीज हैं वो Agriculture बेस्ड मानी जाती हैं, और उनमें सबसे बड़ा इंडस्ट्रीज है अपना कॉटन टेक्सटाइल जो इंडस्ट्रीज है, अर्थात जो कपास पर आधारित सूती वस्त्र उद्योग है। उसके बाद में सेकेंड लार्जेस्ट इंडस्ट्रीज माना जाता है अपने शुगर इंडस्ट्रीज को। तो about 15 of the industry is based on agriculture, यानी कुल उद्योगों का 15 परसेंट है वो Agriculture उद्योगों पर आधारित है, कृषि आधारित उद्योगों पर आधारित है, जिसमें लार्जेस्ट जो Agriculture इंडस्ट्री है वो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज है, और इसके बाद में सेकंड लार्जेस्ट जो Agriculture इंडस्ट्री है वो मानी जाती है जो शुगर केन, यानी जिससे हम चीनी उत्पादित करते हैं, तो शुगर केन इंडस्ट्रीज अर्थात चीनी उद्योग दूसरा सबसे बड़ा उद्योग है जिसका बेस गन्ने को माना जाता है।
तो Agriculture का इंपॉर्टेंस जब एग्जाम में पूछा जाता है तो इंपॉर्टेंस में एक तो हम कह सकते हैं कि Agriculture का जो इंपॉर्टेंस है वो मुख्यतः रोजगार को लेकर है, जो कि आपको स्टार्टिंग में बताया कि इंडिया में अप्रोक्सीमेट 55 और राजस्थान में अप्रोक्सीमेट 62% है जो पॉपुलेशन है वो Agriculture पे डिपेंड करती है। और Agriculture में हमें जो उत्पादित होता है उससे हम ट्रेड या व्यापार करते हैं और उस व्यापार में हम उस चीज को एक्सपोर्ट करेंगे, भेजेंगे जो हमारे यहाँ ज्यादा उत्पादित होती है, जैसे खाद्यान्न, फूड ग्रेन, और जो कम उत्पादित होती है उसे हम आयात करेंगे, अर्थात खाद्य तेल, एडिबल ऑयल जो है। इसके बाद में जो जीडीपी है, तो जीडीपी में मैंने आपको बताया कि इसमें दो तरीके से देखते हैं। एक तो अपनी फिक्स रेट होती है उनके अकॉर्डिंग, एक अपनी जो करंट रेट्स हैं अर्थात चालू कीमतें हैं उनके अकॉर्डिंग। तो फिक्स रेट है उसमें 2019 और 20 वाले जो डेटा है अप्रोक्सीमेट 26 के आसपास हैं, जिसमें 2019-20 26.73 और एक दूसरा है 2020 और 21 का डेटा जो कि 26.80, उसमें है 0.73, जबकि करंट रेट्स हैं इसमें डेटा है लगभग 2019 और 20 वाले में 29.45, जबकि सॉरी इसमें 2019 एंड 20 और नेक्स्ट है 2020 और 21। इसका जो डेटा रहेगा ये रहेगा आपका 29.77%। वो उसमें ईयर एज इट इज वो का वही रिपीट कर दिया था, हालांकि ये मैंने आपको बता दिए हैं। तो Agriculture का इंपॉर्टेंस पूछा जाए तो इसके जो मेजर पॉइंट होते हैं इनको टारगेट करना आपको रोजगार के अकॉर्डिंग, ट्रेड या व्यापार के अकॉर्डिंग, जीडीपी के अकॉर्डिंग और फोर्थ है इंडस्ट्रीज या उद्योग के अकॉर्डिंग। तो उद्योग में Agriculture है वो टोटल इंडस्ट्रीज में लगभग 15% इंडस्ट्रीज में Agriculture अपना पार्टिसिपेट करती है, अर्थात 15% इंडस्ट्रीज है वो Agriculture बेस्ड है और उसमें लार्जेस्ट है अपना कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज और सेकंड लार्जेस्ट माना जाता है शुगर कैन इंडस्ट्रीज, अर्थात चीनी जो उद्योग है वो देश में कृषि का सबसे दूसरा बड़ा उद्योग माना जाता है। सबसे बड़ा उद्योग सूती वस्त्र और दूसरा है चीनी उद्योग। तो Agriculture का इंपॉर्टेंस या महत्व जब पूछा जाए तो इन फोर पॉइंट्स के अकॉर्डिंग इसको अपने को बताना होता है।
इसके बाद में है टाइप्स ऑफ Agriculture अर्थात कृषि के प्रकार। कृषि के प्रकार को दो तरीके से हम डिफाइन करते हैं। एक तो जनरल टाइप्स के अकॉर्डिंग सामान्य प्रकार। सामान्य प्रकार में Agriculture का जो तरीका होता है या Agriculture करने का जो टेक्निक या जो तकनीक होती है उसके अकॉर्डिंग डिफाइन किया जाता है। इसमें Agriculture या क्रॉप्स को टारगेट नहीं किया जाता। जबकि साइंटिफिक टाइप्स में किसी एक विशेष क्रॉप्स को या Agriculture को टारगेट करके उसका प्रोडक्शन किया जाता है। जैसे साइंटिफिक में अपन कहें कि रेशम का उत्पादन करना अर्थात सेरिकल्चर करना, अंगूर का उत्पादन है वो होता है विटीकल्चर। तो इसमें Agriculture का नाम लेते ही जो प्रोडक्ट या उत्पाद है वो फिक्स होता है और उसके कल्टीवेशन या प्रोडक्शन के लिए हमें थोड़ी साइंटिफिक अप्रोच बनानी होती है, उसमें हमें पैसा ज्यादा इन्वेस्टमेंट करना होता है। तो साइंटिफिक Agriculture सामान्यतः थोड़ी अधिक महँगी होती है, लेकिन इसका प्रॉफिट भी हमें अधिक होता है। जबकि सामान्य कृषि है, इसमें कृषि करने के तरीके को देखा जाता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे इसमें जनरल टाइप्स और उसके बाद में देखेंगे साइंटिफिक टाइप्स। सामान्य फर्क यही है, इसमें प्रोडक्ट या उत्पाद फिक्स होगा, जबकि इसमें उत्पाद फिक्स नहीं होते। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले अपन जनरल टाइप्स Agriculture के। तो जनरल टाइप्स में आता है सबसे पहले मिक्स्ड Agriculture अर्थात मिश्रित कृषि। मिश्रित कृषि का मीनिंग है both agriculture and animal husbandry works are called mix agriculture. Meaning जो कृषि कार्य है और पशुपालन है, इन दोनों को अगर एक साथ किया जाए, अर्थात हम अपने ग्रामीण क्षेत्र या रूरल एरिया में देखते हैं कुछ किसान अपने खेत, खेतों में Agriculture भी करते हैं और अपने घर में पांच दस पंद्रह पशु भी पालते हैं। इसका मीनिंग है Agriculture वर्क, वर्क के साथ वो एनिमल, जो एनिमल हस्बेंड्री है अर्थात जो कृषि के साथ पशुपालन का जो कार्य है वो दोनों एक साथ हो रहा होता है, अर्थात उसको नाम दिया जाता है मिक्स Agriculture. तो मिश्रित कृषि का मीनिंग है खेती के साथ पशुओं को पालना। दूसरा होता है खड़ीन Agriculture. तो खड़ीन Agriculture का मीनिंग लिया जाता है कि पश्चिमी राजस्थान में जो पाली से जो जाने वाले ब्राह्मण थे, उन्होंने पश्चिमी राजस्थान में एक विशेष प्रकार की झील होती है खड़ीन, उनमें की जाने वाली खेती को खड़ीन Agriculture कहा जाता है, जिसमें मोस्टली अपने राजस्थान में जो रबी क्रॉप्स होती हैं अर्थात जो विंटर सीजन में बोई जाती हैं, उन क्रॉप्स का कल्टीवेशन अर्थात उत्पादन है वो अधिक किया जाता है। तो जो खड़ीन Agriculture है जनरली पालीवाल ब्राह्मणों के Agriculture के रूप में भी डिफाइन होती है, परिभाषित की जाती है। The agriculture undertaken by the Paliwal Brahmin. तो इसमें मेन पॉइंट ये है, पालीवाल ब्राह्मणों की कृषि को पश्चिमी राजस्थान में क्या कहते हैं?
खड़ीन Agriculture. तो agriculture undertaken by Paliwal Brahmin is called Khadin agriculture. Maximum ये जैसलमेर में होती है। ये राजस्थान के अंदर मैंने आपको जब डेजर्ट वाला जो पोर्शन किया था उसमें भी वहां पे भी इसको कवर करवाया था। और इसमें जो मोस्टली क्रॉप्स हैं वो रबी क्रॉप्स अधिक होती हैं, जैसे वीट प्रोडक्शन, गेहूं का उत्पादन, ग्राम प्रोडक्शन, चने का उत्पादन और सामान्यतः सरसों का उत्पादन। इसके बाद में नेक्स्ट बारानी Agriculture. तो बारानी Agriculture का मीनिंग होता है डिपेंड ऑन मॉनसून, अर्थात विदाउट इरिगेशन जो Agriculture हो उसको बारानी कृषि कहा जाता है। तो मॉनसून और without irrigation based agriculture is called Barani agriculture. और ये सामान्यतः राजस्थान के पश्चिम में बाड़मेर के अंदर अधिक होती है। अर्थात बिना सिंचाई के Agriculture कैसे होगी, तो बिना सिंचाई के इसका मीनिंग है मानसून के ऊपर डिपेंड होती है। तो डेफिनेशन आप किधर से भी दे सकते हैं कि विदाउट रेनफॉल बेस्ड Agriculture और depend on monsoon agriculture is known as या इज कॉल्ड बारानी Agriculture. और इसमें सामान्यतः अपने जो चने की खेती है, बाजरा है, उनका सामान्यतः उत्पादन अधिक किया जाता है। नेक्स्ट है मोनो Agriculture. अब ये आगे आने वाली कुछ Agriculture है जिनको काउंटिंग के अकॉर्डिंग डिफाइन किया गया है।